हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका dataflair वेब प्रोग्रामिंग के इस फ्री कोर्स में, जहां बात चल रही है हमारी JavaScript को लेके कॉन्सेप्ट की कि किस तरीके से JavaScript को हमें HTML के साथ यूज करना है। और last lecture if you remember, तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने बात की थी वेरिएबल के बारे में। इसके पहले मैंने आपको JavaScript का कॉन्सेप्ट बताया था कि how to use JavaScript, functions के फॉर्म में JavaScript को कैसे यूज करना है, विदाउट फंक्शन आपको JavaScript को किस तरीके से यूज करना है, ये सारे कॉन्सेप्ट हमने लास्ट टाइम देखे थे। और लास्ट टाइम में हम लोगों ने जो बात की थी कि सर अगर मान लो आप वेरिएबल यूज कर रहे हैं तो ये जो एप्लीकेशन है ये जिन वेरिएबल को यूज कर रहा है that consist a constant value. Like ये दो नंबर के एडिशन का प्रोग्राम है तो I get the constant result 80 है। सी this one, यदि मैं इसको एक बार भी रन करूंगा so I get the result 80, और यदि मैं इसको पांच बार भी रन करूंगा so I get the result 80। लेकिन अब हम ये चाहते हैं कि ये वैल्यू हमें यूजर से इनपुट लेके एप्लीकेशन डिजाइन करना है, राइट। तो यदि आप चाहते हैं कि आपको डेटा यूजर इनपुट लेके अपनी एप्लीकेशन डिजाइन करना है तो आप देखिए इसी कोड को हम थोड़ा सा चेंज करते हैं, एक काम करते हैं इसको हम एज it is रहते हैं और एक नया HTML page बनाते हैं जहां पर हम बात करते हैं user input dot H T M L के बारे में, user input dot H T M L, ठीक है। तो यदि मान लो मुझे, अब इसको मैं थोड़ा सा ब्लैंक कर लेता हूं पहले क्योंकि मुझे स्क्रिप्टिंग चाहिए, ओके। अब यहां पर हम क्या चाहते हैं, सबसे पहले मुझे एक यूजर इनपुट फॉर्म डिजाइन करना है जहां पर हम यूजर से दो नंबर को एंटर करने की बात कर रहे हैं कि मुझे दो वैल्यू यूजर से रीड करना है and I just want to print addition of this two number suppose, okay. तो यदि आपको याद है तो हमने टेबल टैग पढ़ा था और ये भी मैंने आपको बताया था कि जब भी आपको यूजर इनपुट फॉर्म बनाए तो ऑलवेज प्रेफर टेबल टैग। तो सी this one, ये हम फॉर्म टैग डिजाइन करते हैं with the use of table, ठीक है, कि टेबल के साथ हम फॉर्म, फॉर्म टैग को किस तरीके से यूज करेंगे। तो वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट है, हमने फॉर्म टैग लिया, then in T R we have T H, और इस टी एच और स्लैश टी एच के बीच में हमने लिख दिया एंटर फर्स्ट नंबर, ठीक है, ये पहली रो, और उस पहली रो में हमें सेकंड हेडिंग की जगह चाहिए डेटा, तो will just use T D and slash T D, और यहां पर हमने लिख दिया input type equal to text, name equal to T X T one, है ना, ये टेक्स्ट बॉक्स का हमने नाम दिया है। बट सी this one, किसी भी इनपुट बॉक्स को जब आप यूज करते हैं तो उस इनपुट बॉक्स के दो आइडेंटिफिकेशन होते हैं, या तो आप उसको उसके नाम से एक्सेस करें क्योंकि इसी टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू हमें रीड करना है, और we should go for ID, कि हम उसको आईडी से भी यूज कर सकते हैं, राइट। तो अगर मान लो मैं आईडी यूज करता हूं तो मान लो मैंने इसका नाम रख दिया टीएक्सटी फर्स्ट, ये फर्स्ट वाला टेक्स्ट बॉक्स है इसलिए इसका नाम रख दिया टीएक्सटी फर्स्ट, ये मैंने इसका आईडी दिया है। देर आर टू आइडेंटिफिकेशन जो हम JavaScript में यूज करेंगे किसी भी इनपुट टेक्स्ट बॉक्स के लिए, या तो आईडी से उसकी वैल्यू एक्सेस करेंगे या नाम से एक्सेस करेंगे। फिलहाल मैंने लिया है आईडी सपोज, राइट। तो ये सपोज मेरा पहला टेक्स्ट बॉक्स है। सिमिलरली मुझे सेकेंड रो में मतलब एक रो और चाहिए, तो यहाँ पर हमने सेकेंड रो ले ली और यहाँ हमने लिख दिया सिंपल एंटर सेकेंड नंबर और इसका नाम रख दिया T X T two and this is T X T second suppose, right. तो दो टेक्स्ट बॉक्स तो हमारे पास आ गए। Now we want one button, क्योंकि हमें बटन के क्लिक करने पर अपना कोड रन करना है। तो हमने लिया input type equal to simple button और इसका नाम की रिक्वायरमेंट नहीं है, यहां पर हम ले लेते हैं इसकी वैल्यू, ठीक है। वैल्यू में सपोज मैंने लिख दिया एडिशन, ठीक है, वैल्यू आई यूज एडिशन, ठीक। और ये पूरा कोड हम चाहते हैं थोड़ा मिडिल में आ जाए, तो हमने सेंटर टैग यूज कर लिया और इस सेंटर टैग को हमने लास्ट में क्लोज कर दिया टेबल टैग और फॉर्म टैग के बाद स्लैश सेंटर, ठीक है। तो एक बार इसका लुक एंड फील देख लेते हैं। So when I run this I will get such type of result, right. तो अब मैं चाहता हूं जब मैं यहाँ पर 500 दूं and I will get 200 and when click on this addition button, तो मुझे 700 रिजल्ट मिलना चाहिए। और यदि आप चाहते हैं सर ये एडिशन भी आपको साइड में चाहिए, so that is also possible that you can use this addition. यहां पर सिंपली हमें क्या करना है, एक टीडी जो है इस टीडी को हमें ब्लैंक छोड़ना है, दैट्स इट, ठीक है। तो यदि मैं अब इसको रन करता हूं, so I see this one, ये एडिशन है। लेकिन अब इस एडिशन वाले टेक्स्ट बॉक्स के क्लिक करने पर मुझे कोड रन करना है, मुझे इन दोनों टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू रीड करना है। तो अब आपका रोल प्ले शुरू होगा JavaScript का। तो यहां पर अगर हमने एक फंक्शन बना लिया है सपोज, और इस फंक्शन का नाम रख दिया मैंने एडिशन, बिल्कुल सिंपल बात कर रहे हैं अभी हम, फंक्शन एडिशन। तो एक काम करते हैं, पहले ये चेक करते हैं कि क्या बटन के क्लिक होने पर हमारा ये फंक्शन कॉल हो रहा है। तो मैंने सिंपली यहां पर लिख दिया this is addition function, so that we will confirm that कि हाँ फंक्शन एक बार कॉल हो गया तो उसके बाद तो फिर हम सारे कोड लिख देंगे। और इस सबमिट बटन के, ये जो आपका इनपुट बटन है, इस बटन के, ये सिंपल मैंने अभी बटन लिया है, it is not a submit button. अभी हम आगे सबमिट बटन का यूज देखेंगे, डोंट वरी। लेकिन ये है अभी हमारा सिंपल बटन। तो इस सम, इस सिंपल बटन के ऑन क्लिक इवेंट पे, ऑन क्लिक इवेंट पे, ठीक है, मुझे क्या कॉल करना है, फंक्शन। किस नाम का फंक्शन है अपना, addition. So I just call this function on click, ठीक है। तो ये अगर मैंने लिखा on click addition, so let's see, एक बार इसको एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं। सी, ये मेरा फंक्शन अगर कॉल हो रहा है, दिस इज एडिशन, राइट। इसका मतलब है कि हमारा कोड एग्जीक्यूशन प्रॉपर है। लेकिन अब इसके बाद मुझे क्या करना है, ये जो दो टेक्स्ट बॉक्स आपने लिए हैं, इन दोनों की वैल्यू को रीड करके ऐड करना है। तो नो डाउट यहाँ पर हमें दो वेरिएबल रिक्वायर्ड होंगे। तो लास्ट लेक्चर मैंने आपको बताया था कि आप वेरिएबल का टाइप हमें JavaScript में नहीं बताना है, लेकिन वेरिएबल डिक्लेरेशन आप बिल्कुल कर सकते हैं with the use of this VAR। तो यहाँ पर हमने बता दिया कि VAR मतलब this A and B are two variables, और अब ए में मुझे वैल्यू रीड करना है पहले वाले टेक्स्ट बॉक्स की। तो मैंने आपको याद है JavaScript में एक ऑब्जेक्ट बताया था document, and this document object is having a multiple method we can call with this document. तो लास्ट टाइम हमने इसकी एक मेथड की कॉल की थी document dot write, but there is a method in this called get element by ID. जब भी आपको HTML के किसी भी कंट्रोल को एक्सेस करना है उसके आईडी से, मतलब मुझे उसकी वैल्यू एक्सेस करना है या मुझे उसका कोई भी प्रॉपर्टी एक्सेस करना है, so I go with this document dot get element by ID and inside this we have to write the ID of this text box. तो हमने टेक्स्ट बॉक्स का आईडी किस नाम से दिया हुआ है, टीएक्सटी फर्स्ट के नाम से। तो यहां पर हमने लिखा टीएक्सटी फर्स्ट। अब इसकी कौन सी प्रॉपर्टी आपको एक्सेस करना है, तो हमने बोला value property, document dot get element by ID TXT first dot value. तो ये आपको वैल्यू मिल गई ए की, and then I get the value of, sorry, पहले वाले टेक्स्ट बॉक्स की ए में, और ये सेकंड वैल्यू हमें मिल जाएगी टीएक्सटी सेकंड डॉट वैल्यू। तो एक बार पहले ये कंफर्म कर लें कि ये दोनों वैल्यू हमें मिली है डॉक्यूमेंट डॉट राइट को यूज करके, document dot write A, okay, and then document dot write B. तो हम ये कंफर्म हो जाएंगे कि हाँ दोनों वैल्यू हमें मिल गई है, और एक डॉक्यूमेंट डॉट राइट में मैं बी आर टैग यूज कर लेता हूं ताकि अपने को ये पता चल जाए कि दोनों वैल्यू नेक्स्ट लाइन पे प्रिंट होंगी। Okay, see this one, if I write here 200 and suppose this is 100 addition, you will get this value 200 100, right. तो कॉन्सेप्ट आपको समझ में क्या किया हमने कि जब भी आपका कोई इनपुट वैल्यू लेना है आपको किसी भी कंट्रोल की, चाहे वो आपका टेक्स्ट बॉक्स कंट्रोल हो, चाहे वो आपका टेक्स्ट एरिया कंट्रोल हो, चाहे वो आपका ड्रॉप डाउन बॉक्स हो, चाहे वो आपका चेक बॉक्स हो, रेडियो बटन हो, सबकी वैल्यू मैं भी आपको आगे बताने वाला हूं, डोंट वरी, राइट। लेकिन यदि सिंपल आपको दो टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू को रीड करना है तो यहां पर आपके पास दो ऑप्शन है, you can go for get element by ID और you can go for get element by value, ठीक है, by name, sorry not value. तो ये मैं काम ऐसे भी कर सकता था, A equal to document dot get element by ID की जगह गेट एलिमेंट बाय नेम, पर नेम में फिर आपको ये नाम देना है जो आपने उस कंट्रोल का नाम रखा हुआ है, right. So there are two identification of every control of HTML, one is ID, second is name. हमने अभी जो वैल्यू एक्सेस की है वो आईडी से की है। अब इसके बाद ये तो चलिए प्रिंट हमने करके देख लिया, राइट। लेकिन अगर मुझे, अच्छा ये ध्यान रखना कि JavaScript में अगर आपको कमेंट करना है तो it is simple double slash which is a single line comment and slash star and star slash it's a multi line comment, ठीक है। कि अगर आप मल्टी लाइन कमेंट पे जा रहे हैं then you can go for slash star and star slash, ठीक।
तो यदि मान लो मैंने अब यहां पर लिखा हुआ है c equal to and third variable हम यहाँ डिक्लेयर कर देते हैं c, and if I write here c equal to a plus b, so I get the result here. Okay, अब यहां पर आप कॉन्सेप्ट सुनिए। अभी मैंने क्या किया, अभी मुझे इस रिजल्ट को प्रिंट, प्रिंट करना है, तो हमने क्या लिख दिया, अलर्ट, और सपोज हमने लिख दिया फिलहाल c, ठीक है, मतलब जस्ट हमें c की वैल्यू प्रिंट करना है, तो हमने मैसेज क्या दे दिया, c here. Okay, so when I run this code, अगर मैंने यहां पर लिखा हुआ है 200 and suppose this is 100 addition, so I get, okay, ये जो वैल्यू है ये बाय डिफॉल्ट आएगी स्ट्रिंग फॉर्मेट में। तो यहां पर अगर आप वेरिएबल को डिक्लेयर ना करें so that you will get, एक मिनट, सी this one, मतलब दोनों केस में आप रिजल्ट देख लें, 200 एंड दिस इज 100। रिजल्ट क्या मिल रहा है मुझे, 200 100। रीजन इज दैट कि चाहे आप वेरिएबल डिक्लेयर करें, सॉरी, चाहे आप वेरिएबल डिक्लेयर करें या ना करें, राइट, दोनों केस में कॉमन ये है कि जब भी आप document dot get element by ID से कोई भी वैल्यू एक्सेस करेंगे, so you will get this value in the form of string only. आपको जो वैल्यू मिल रही है वो किस फॉर्मेट में मिल रही है, स्ट्रिंग। Got my concept? और मुझे क्या करना है, ये वैल्यूज रीड करके स्ट्रिंग में लाना है, लेकिन I need to type cast it. मुझे इसको टाइप कास्ट करना पड़ेगा किसमें, इंटीजर में। मतलब एग्जैक्टली मुझे क्या करना है, इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं parsing. That is basically called parsing, कि मेरे पास जो डेटा वैल्यू रीड होके आई है, अरे ऑब्वियस सी बात है अगर आप वैल्यू प्रॉपर्टी को यूज करेंगे so you will get the value in the form of string. तो चलिए देखते हैं कैसे एक स्ट्रिंग को हम इंट में कन्वर्ट करेंगे। जैसे मैंने भी आपका क्या बोला, a conversion of string into integer is basically called parsing. तो here we have a function called parse int. ठीक है, यदि मैंने लिखा a equal to parse int, a equal to parse int of a, क्योंकि मुझे स्ट्रिंग जो वैल्यू मिली है a में, ये वैल्यू आपको क्या मिली, सपोज आपने 200 दिया, so you will get this value 200 but in the form of string, और मुझे उसको कन्वर्ट करना है किसमें, इंटीजर में। So here we have a function in JavaScript called parse int, right. Similarly हमने b को कन्वर्ट कर लिया, b equal to parse int, sorry this is parse int of b. So now this a string converts into integer and b string converts into integer. और अब मैं अगर इसको ऐड करता हूं, see, suppose 200 and this is 50, so I'll get the result 250 here. तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट ये है कि जब भी आप कोई भी वैल्यू यूजर से रीड करेंगे JavaScript में, तो by default that value is a type of string.
और यदि आप स्ट्रिंग को कन्वर्ट करना चाह रहे हैं इंटीजर में, तो in JavaScript we have a function parse int. Similarly parse float function we have to convert string into float value, right. अब आप देखो, ये तो अभी हमने सिंपल बात की दो नंबर के एडिशन के प्रोग्राम की, लेकिन इस कॉन्सेप्ट से आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि कैसे हम यूजर से वैल्यू इनपुट ले सकते हैं, how to read the data from user input. मतलब यूजर से आपको जब भी इनपुट लेना है JavaScript में, किस तरीके से यूजर से हम इनपुट ले रहे हैं, and how to use this user input value. Okay, अब यहां पर आप तीसरी चीज देखो, आप अभी तो हम ये जो सी की वैल्यू है इसको हम अलर्ट बॉक्स से प्रिंट कर रहे हैं, लेकिन यदि मान लो मैंने आपसे बोला कि we have an another text box, है ना, मैंने एक तीसरा टेक्स्ट बॉक्स लिया सपोज यहां पे, से this one, इसका नाम मैंने रख दिया रिजल्ट सपोज, है ना, ये अपना तीसरा टेक्स्ट बॉक्स है result, input type equal to text, T X T three, और इसका नाम हमने रख दिया टी एक्स टी थर्ड, ठीक, टी एक्स टी थर्ड, मतलब it is something like this. ये तो अब मैंने दिया 500, अगर मैंने दिया 200, सो एडिशन पे मुझे 700 इस तीसरे वाले टेक्स्ट बॉक्स में चाहिए। I don't want to use this value in alert box, right. तो यदि आप चाहते हैं कि आपको रन टाइम पे किसी इनपुट बॉक्स में कोई वैल्यू सेट करना है यूजिंग JavaScript, तो यहां पर भी बड़ी आसान है कॉन्सेप्ट। सिंपली आपको क्या करना है, मतलब देखो ये वैल्यू हमने टेक्स्ट बॉक्स से फैच की है, अब मुझे टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू प्रॉपर्टी में सी की वैल्यू सेट करना है, वेरी सिंपल। तो अलर्ट की जगह यहां पर हम क्या कर सकते हैं, instead of alert we can simply write document dot get element by ID txt third dot value equal to C. मतलब आपने क्या लिख दिया, सी की जो वैल्यू है, मतलब जो भी सी में वैल्यू है वो आपने असाइन कर दी किसमें, इस थर्ड वाले टेक्स्ट बॉक्स में। तो दो तरीके हैं, या तो आप रन टाइम पे वैल्यू फैच करें या आप रन टाइम पे टेक्स्ट बॉक्स में वैल्यू सेट भी कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इसको। यदि सपोज मैंने यहां लिया 200 and suppose this is 100 addition, just a moment, third की स्पेलिंग गलत हो गई है, this is T X T third, okay, this is 200 and this one is 100, so I get 300 here. So this is how to set the value in text box. कि यदि आपको किसी भी टेक्स्ट बॉक्स में रन टाइम पे कोई वैल्यू सेट करना है, so that is also possible with this concept.
तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि how to read the data in JavaScript and how to write the data in JavaScript in HTML control की। जब भी आप HTML कंट्रोल की किसी भी वैल्यू को JavaScript में रीड करना चाह रहे हैं, so there are two option, get element by ID और गेट एलिमेंट बाय नेम। तो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया है, और अगर समझ में आया है तो प्लीज दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करिए और बने रहिए इस कोर्स के साथ, क्योंकि अभी हम आगे बहुत सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को डिस्कस करने वाले हैं। Till then take care, bye bye.